एनालिसिस वीडियो शुरू करते हैं आज की। और मार्केट ने आपको एक गैप डाउन दिया है, छोटे पॉइंट्स का था, 40-45 पॉइंट्स का गैप डाउन आपको देखने को मिला। कल हमें वनडे के चार्ट पे, कल की वीडियो अगर आपने देखी होगी तो आपने देखा होगा वनडे के चार्ट पे जो कैंडल बन रही थी BANK NIFTY में एक सेलिंग प्रेशर दिख रहा था साफ साफ, और BANK NIFTY में आज उसका आपको रिजल्ट भी देखने को मिल गया। अगर आपने ये लास्ट मोमेंट में भी वो सेलिंग प्रेशर समझा होता, जैसा कि आपने आ, कल की वीडियो में भी देखा होगा, अगर आप वहां पे ट्रेड ले रहे होंगे तो आ, आपने अगर शायद पुट होल्ड किया होगा, वैसे तो मैं होल्ड करने को हमेशा मना करता हूं। तो लेट्स सी आज कहां सपोर्ट और कहां रेजिस्टेंस बन सकता है मार्केट के लिए नई एक्सपायरी में। और चलेंगे सीधे Option Chain में, तो nifty 50 में हमें देखना है 17,200 और 300 का लेवल, और BANK NIFTY में हमें चेक करना है 38,800, 900 और 39,000 के अप्रॉक्स के सारे लेवल्स। तो चलते हैं सीधे Option Chain में। और सभी को बता दूं, जो लोग कॉम्बो कोर्स का ऑफर मिस कर गए हैं वो आज फिर से ये ऑफर आने वाला है। वेबसाइट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, ध्यान रखिएगा। Telegram में मैं अपडेट कर दूंगा। 1 से लेकर 2 बजे तक आज सिर्फ 1 घंटे के लिए ऑफर आएगा और ये प्राइस गिरकर आपका 2699 हो जाएगा। तो जो लोग भी जिनसे ऑफर मिस हो गया है वो इस ऑफर का लाभ उठा सकते हैं। 1 बजे से लेकर 2 बजे तक सिर्फ एक ही घंटे रहेगा, ऑटोमेटिकली अपने आप अपडेट हो जाएगा, तो मिस मत करिएगा। मैं Telegram में भी शेयर कर दूंगा। अब चलते हैं nifty 50 पे, तो सीधे चलते हैं Option Chain पे। nifty 50 का हम 17,000 का सबसे पहले लेवल देखते हैं। 17,000 की अगर मैं बात करूं, अभी मार्केट मूव कर रहा है 17,250 के आसपास। तो 17,200 का लेवल पहले अगर चेक करें, 17,200 का लेवल आसपास यहाँ पे है, जहां पे कॉल राइटिंग बहुत कम है और पुट राइटिंग काफी अच्छी है, और इसका मतलब 17,200 एक सपोर्ट की तरह नजर आ रहा है मार्केट में। और 250 की बात करें तो 250 मार्केट भी अभी लगभग एक सपोर्ट की तरह नजर आ रहा है। बड़े नंबर्स अगर मैं देखने की कोशिश करूं तो 1,22,000 का आपको एक ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है, उसके बाद 95,000 का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है, 87,000 का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है, जो कि लेवल है 17,300, 17,400, 17,500। और ये सारे के सारे जो लेवल्स हैं इन पे जो ओपन जो चेंज इन ओआई है वो ऑलमोस्ट बढ़ रहा है कॉल की तरफ। अच्छा, 17,300 को अगर हम देखें तो यहां पर आप देखेंगे पुट राइटिंग और कॉल राइटिंग में अभी कोई बड़ा डिफरेंस नहीं है, 10,000 का अप्रॉक्स डिफरेंस है। तो ये चीजें आप देखें, ध्यान दें, 17,300 एक टाइट जोन हो सकता है और इससे नीचे के जो लेवल्स हैं वो आपको एक सपोर्ट की तरह नजर आ सकते हैं, जैसे 17,100, 17,200 अभी एक सपोर्ट की तरह नजर आ रहा है। और उससे नीचे बात करें 17,400 और 17,500, ये सारे एक रेजिस्टेंस नजर आ रहे हैं। साथ के साथ BANK NIFTY चेक करते हैं तो BANK NIFTY में आप देख रहे हैं मार्केट लगातार फॉल हो रही 39,100 पे। तो सीधे चलते हैं 39,100 का अपडेट लेते हैं कि 39,100 पे हमें किस तरीके का अपडेट देखने को मिल रहा है। अगर मैं बात करूं 39,100 की तो ऑलमोस्ट यहाँ पे 25,000 का, देखिए ये 78,000 का कॉल राइटिंग है 39,000 पे, जो कि जिसके साथ साथ 67,000 पुट राइटिंग भी है। तो 39,000 एक टाइट जोन नजर आ रहा है फिलहाल के लिए। और अभी मार्केट आपका जो मूव कर रहा है वो कर रहा है 38,800 के आसपास। तो 38,800 के आसपास के लेवल अगर हम देखने की कोशिश करें तो क्या हमको कहीं सपोर्ट देखने को मिल रहा है? तो यस, 38,500 पर एक सपोर्ट हमको देखने को मिल रहा है, जहां पर 22,000 अप्रॉक्स ओपन इंटरेस्ट है और कॉल में सिर्फ 3,000 ही हमको दिखाई दे रहा है। बाकी अगर बात करें 38,800 की, 38,800 भी फिलहाल के लिए एक सपोर्ट नजर आ रहा है, क्योंकि चेंज इन वाई जो पुट का है वो ज्यादा है। तो 38,800 के बाद जो लेवल्स हैं वो ऑलमोस्ट सपोर्ट में नजर आ रहे हैं और 39,000 के ऊपर के जो लेवल्स हैं वो सब रेजिस्टेंस में नजर आ रहे हैं अगर आप देखें चेंज इन वाई। तो थोड़ी देर वेट करें, अपडेट होने का टाइम दे, क्योंकि सपोर्ट ढूंढने की कोशिश कर रहे होंगे लोग लगातार। अगर आपने प्रॉफिट किया है तो प्लीज कमेंट करके बताइएगा। अगर आपको हेल्प हो रही है इन सारी वीडियोस तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, कमेंट करिएगा। थैंक यू गाइस, मिलता हूं मैं आपको बहुत जल्द एक पोस्ट मार्केट एनालिसिस वीडियो में। मिस मत करिएगा, ऑफर मिस मत करिएगा, मैं Telegram में अपडेट कर दूंगा। Thank you.